Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने वाले हैं 1.2 और इसके पहले पार्ट में हमने थ्योरम्स देखे थे। चार थ्योरम्स में से सिर्फ एक थ्योरम हमने देखा था और वो था property of an angle bisector of triangle, और इसको लेके हमने सम्स भी सॉल्व किए थे। अब इस वीडियो में हम ये दो और ये तीन थ्योरम का जो रिजल्ट है वो देखने वाले, फॉर्मूला जो इनसे मिलने वाला है वो देखने वाले, और इसके बेस पे जो सम्स रहेगा वो करेंगे। और एक पार्ट और रहेगा जिसके अंदर लास्ट दो सम्स करने वाले हैं Practice Set 1.2 का। तो चलिए बीपीटी थ्योरम से हमको क्या फॉर्मूला मिलता है, क्या रिलेशन दिखाई देता है वो देखने वाले। तो चलिए बीपीटी थ्योरम थ्योरम नहीं एक्चुअल में करने वाले हैं, मैंने आपको पहले ही बताया है। तो सपोज़ हमारे पास एक ट्रायंगल है जिसका नाम है एबीसी, और एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, और एक ट्रायंगल है एक्स वाई जेड। हम करने क्या वाले हैं कि जो तीन साइड है, जैसे ये एक साइड और ये एक साइड और ये एक साइड, इन तीनों साइड में एक एक साइड के लिए एक एक लाइन ड्रॉ करेंगे पैरेलल। जैसे इस साइड के लिए पैरेलल अगर लाइन ड्रॉ करना है तो यहाँ पे भी ड्रॉ हो सकता है, लेकिन हमको यहाँ पे ड्रॉ नहीं करना है, ना ही इसके ऊपर ड्रॉ करना है। हमें ऐसा ड्रॉ करना है कि वो इन दो साइड को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करना चाहिए। तो ये लाइन के लिए यहाँ पे पैरेलल लाइन कहीं पे तो बनाना है, ये लाइन के लिए यहाँ पे कहीं पे पैरेलल लाइन बनाना है, और ये लाइन के लिए यहाँ पे। तो देखिए इसके लिए यहाँ पे आएगा और इसके लिए यहाँ पे आएगा जो यहाँ पे बताएंगे, और इसके लिए यहाँ पे आएगा जो यहाँ पे बताएंगे। एक लाइन सिर्फ ड्रॉ करना है और फिर उसके बाद हमको रिजल्ट क्या मिलता है वो हमको देखना है। तो चलिए सपोज़ हम बी सी वाला साइड लेते हैं और इसके पैरेलल एक लाइन बनाते हैं, ये वाला, ये लाइन पैरेलल है और जो क्या कर रहा है ए बी को पॉइंट डी पे इंटरसेक्ट कर रहा है और ए सी को पॉइंट ई पे इंटरसेक्ट कर रहा है। तो इतना होने के बाद स्टूडेंट्स आपको एक रिलेशन मिलेगा यहाँ पे, और वो क्या है देखिए, वो कि ए डी का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस अगर आप डिवाइड करोगे डी बी के डिस्टेंस से और उसको सॉल्व करोगे तो वो वैल्यू आपको ए ई का जो डिस्टेंस रहेगा, मेजर रहेगा, वो मेजर डिवाइड करोगे आप ई सी से तो जो मेजर मिलेगा वो मेजर दोनों इक्वल रहेगा। मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि A D upon D B is equal to A E upon E C. फिर से आप समझिए कि ए डी के प्लेस पे जो भी वैल्यू रहेगा, यहाँ पे जो भी लेंथ लिखा रहेगा, अगर वो यहाँ पे लिखोगे मेजर, इसका मेजर आप यहाँ पे लिखोगे, इसको कैंसिल करके एक वैल्यू ढूंढोगे, और फिर ए ई का मेजर जो आपको मिला रहेगा वो यहाँ पे लिखोगे, और ई सी का वैल्यू जो मेजर जो रहेगा वो यहाँ पे लिखोगे, उसको कैंसिल करोगे तो यहाँ का वैल्यू और यहाँ का वैल्यू आपको सेम मिलेगा, और इसी को बोलते हैं बीपीटी। लेकिन ये कब मिलता है, जब ये लाइन पैरेलल होता है तब। अगर ये लाइन पैरेलल नहीं है, ये अगर ऐसा जाके क्रॉस आ गया है तो ये सिचुएशन आपको नहीं मिलने वाला है। तो ये हमने इस लाइन को देखा है। अब अगर हम यहाँ पे इस लाइन के ऊपर चलते हैं तो इसके लिए पैरेलल हम यहाँ से बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ऐसा बीच में जाना चाहिए, आप यहाँ से हटा के यहाँ पे ऊपर भी बना सकते हो, सिर्फ वो पैरेलल होना चाहिए, ये आपका कंडीशन होना चाहिए। तो सपोज ये पैरेलल है और इसने दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट किया, एक टी और एक एस, तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला क्या मिलेगा, क्यू एस, सॉरी चलिए यहाँ से ले लेते हैं, Q T upon T R which is equal to Q S upon S P. आप, आप ऐसा ही बोल सकते हो Q S upon S P is equal to Q T upon T R. मतलब यहाँ पे भी आप ऐसा कर सकते हो, हमने यहाँ से शुरू किया था, पहले A D upon D B लिया था, तो आप ऐसा भी कर सकते हो A E upon E C is equal to A D upon D B. Even आप देखिए और एक चीज़ कर सकते हो, हम ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं, मतलब एक वर्टेक्स से ब्रॉडर साइड पे आ रहे हैं, एक छोटी सी जगह से हम ब्रॉडर साइड पर एक पिरामिड जैसा फॉलो कर रहे हैं। आप उल्टा भी कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो, B D upon D A is equal to C E upon E A या ए ई। लेकिन आपको याद रखना है कि अगर एक आप ऐसा करते हो, यहाँ से ऊपर की तरफ चलते हो और दूसरा ऊपर से नीचे आते हो, तब तो रॉन्ग हो जाएगा। यहाँ पे ऊपर से नीचे आए A D upon D B, तो यहाँ पे भी वापस से ए ई अपॉन ई सी ऊपर से नीचे आइए। लेकिन यहाँ पे ऐसा करते हो B D upon D A लिखते हो इस तरफ, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा C E upon E A या C E, C E in the sense E C और ई ए का मतलब ए, ए ई, दोनों का मीनिंग सेम है। और वही चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसे हम अगर यहाँ पे Q T upon T R लिख रहे हैं, यहाँ पे suppose Q T upon T R लिख रहे हैं और which is equal to Q S upon S P लिख रहे हैं, तो आप चाहो तो R T upon T Q लिख सकते हो और P S upon S Q लिख सकते हो। अगर यहाँ पे इस तरफ से इस तरफ आया तो यहाँ पे भी ब्रॉडर साइड से नैरो के तरफ आओगे, तो ये एक फॉर्मूला यहाँ पे मिल जाता है। उसी तरह अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो अब हमारा ये एक साइड बाकी है जिसके आ, कोई एक आपको दिया रहेगा, तीनों side at the same time तीनों नहीं रहेगा, कोई एक साइड दिया रहेगा। मैं आपको तीनों साइड का सिर्फ एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि तीनों साइड को अगर पैरेलल रहेगा तो फॉर्मूले में कैसे कैसे चेंजेस आएंगे। तो चलिए अगर ये साइड को हम देखते हैं, ये वाले साइड को, सॉरी एक मिनट, अगर हम ये साइड को देखते हैं और इसके पैरेलल एक लाइन बनाते हैं यहाँ पे, तो जो इंटरसेक्ट कर रहा है दो पॉइंट पे, तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे Z N upon N Y which is equal to Z M upon M X, या पहले ऐसा बोल सकते हो Z M upon M X which is equal to Z N upon N Y, या आप ऐसा बोल सकते हो X M upon M Z which is equal to Y N upon N Z. कोई भी एक आपको अप्लाई करना है। तो चलिए हम ऐसा लिखते हैं Z N upon N Y which is equal to Z M Z M upon M X. तो ये हम यहाँ पे लिख देते हैं Z N upon N Y which is equal to Z M upon M X. तो ये आपको याद रखना है। ये है बीपीटी स्टूडेंट्स, बीपीटी में यही होता है। ये फॉर्मूला तभी आपको मिलेगा जब ट्रायंगल में किसी एक साइड को कोई एक लाइन पैरेलल है, तभी आप लिख सकते हो, बगैर पैरेलल बताए आप ये चीज़ नहीं कर सकते हो। तो ये है बीपीटी। अब इसका कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या है? कन्वर्स ऑफ बीपीटी के लिए डायरेक्ट देखिए कि यहाँ पे जो लाइन रहेगा वो पैरेलल है या नहीं है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आपसे ऐसा बोला जाएगा कि बताओ कि क्या ये जो लाइन डीई है वो इस बीसी को पैरेलल है या नहीं है, या ऐसा बोला जाएगा कि बताइए कि जो एमएन है क्या वो एक्स वाई को पैरेलल है या नहीं है। जबकि बीपीटी में क्या था, ये लाइन पैरेलल होता है और आपको ऐसा मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको लाइन पैरेलल है या नहीं है ये आपको बताना है। ये बहुत अच्छे से आपको समझना है दोनों का डिफरेंस।
तो अगर हमको ये बताना है कि ये लाइन ये लाइन के पैरेलल है या नहीं है, तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको ए डी का वैल्यू दिया रहेगा, आपको डी बी का वैल्यू दिया रहेगा, आपको ए ई का वैल्यू दिया रहेगा, आपको ई सी का वैल्यू दिया रहेगा। ये जितने भी सेगमेंट्स है सबके वैल्यूज़ दिए रहेंगे। आपको करना क्या है, पहले A D upon D B का वैल्यू फाइंड आउट करना है, A D upon D B का वैल्यू फाइंड आउट करना है, उसको इक्वेशन वन कर देना है, कंडीशन नंबर वन। फिर ए ई अपॉन ई सी का वैल्यू फाइंड आउट करना है और फिर दोनों चेक करना है कि क्या दोनों का वैल्यू सेम मिला है। अगर सेम मिला है तो आप बोलोगे by converse of BPT theorem या by converse of basic proportionality theorem line D E is parallel to B C. तो ये आपको समझिए। उसी तरह यहाँ पे भी है कि अगर आपको ये प्रूव करना है कि M N is parallel to X Y, तो पहले आप क्या करोगे, Z N upon N Y का वैल्यू निकाल लोगे अलग से, उसको कंडीशन नंबर वन कर दोगे। फिर आप Z M upon M X का वैल्यू निकालोगे, उसको कंडीशन नंबर टू कर दोगे और फिर दोनों को कंपेयर करके देखोगे कि उनका वैल्यू इक्वल आया या नहीं आया। अगर इक्वल आया तो वो इक्वल, तब वो पैरेलल रहेंगे। जैसे देखिए, अगर ये सपोज ये फाइव दिया है और ये फोर दिया है और ये फिफ्टीन दिया है और ये ट्वेल्व दिया है, तो आप क्या करोगे, पहले A D upon D B find out करोगे। तो A D upon D B अगर आप फाइंड आउट करते हो तो आपको क्या मिल रहा है, फाइव अपॉन फोर। तो ये फाइव अपॉन फोर है, इसको ऐसे लिख दोगे कंडीशन नंबर वन। फिर आप A E upon E C find out करते हो, अगर ए ई अपॉन ई सी तो आपको क्या मिलेगा, fifteen upon twelve, fifteen upon twelve जो थ्री के टेबल में जा रहा है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ये भी फाइव अपॉन फोर मिल रहा है। तो अगर ये दोनों रेशियो सेम मिला है, मतलब A D upon D B और ए ई अपॉन ई सी अगर आपको सेम मिला है, इक्वल मिला है, तब तो by converse of B P T theorem ये इसको पैरेलल होगा। तो बी पी टी कहाँ पे अप्लाई करते हैं, जब लाइन पैरेलल दिया होता है और हमको ये फॉर्मूला मिलता है A D upon D B is equal to A E upon E C. और कन्वर्स ऑफ बी पी टी हम कब अप्लाई करते हैं, जब हमको लाइन पैरेलल है या नहीं है, ऐसा क्वेश्चन बोला जाता है। तो यहाँ पे एक चीज़ और बता रहा हूँ जो इसके बाद के सम्स में हमको करना है। जैसे अगर यहाँ पे फाइव दिया है और यहाँ पे ये नहीं दिया है, बल्कि पूरा जो ए बी है वो आपको नाइन दे दिया है, और यहाँ पे ये आपको फिफ्टीन दिया है, या आप समझिए ये आपको ट्वेल्व दिया है और ये पूरा आपको ट्वेंटी सेवन दे दिया है, ट्वेंटी सेवन। तो देखिए आपको तो A D upon D B चाहिए, और मैं देखिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि मैंने आपको ए डी दिया है और आपको ए बी दे दिया है, मैंने आपको ई सी दिया है और मैंने आपको ए सी दे दिया है, मैं आपको डी बी नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको ई ए ई भी नहीं दे रहा हूँ, और फिर भी मैं पूछ रहा हूँ कि आप बताइए कि क्या डी ई बी सी के पैरेलल है। तो इसको पैरेलल बताने का तो रूल यही था, आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा A D upon D B, जो भी हमने बताया। तो ए डी तो है तुम्हारे पास कितना फाइव, लेकिन डी बी तो नहीं है ना, तो डी बी कैसे मिलेगा। तो देखिए अगर ए डी फाइव है और ए बी पूरा का पूरा नाइन है, तो यहाँ से यहाँ तक अगर नाइन है और यहाँ से यहाँ तक अगर फाइव है तो नाइन में से फाइव माइनस करेंगे तो ये मिल जाएगा फोर। तो आपको ऐसा पहले करना पड़ेगा, इसका फोर वैल्यू फाइंड आउट करना पड़ेगा। उसी तरह आपको ट्वेंटी सेवन में से ट्वेल्व माइनस करना पड़ेगा तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे फिफ्टीन, तब जाके आपको चेक करना पड़ेगा। और यही चीज़ आपको फर्स्ट क्वेश्चन में करना है। तो जैसे हम यहाँ पे शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है कि in triangle P Q R, P Q R में आ, क्या लिखा है कि पी एम इज़ फिफ्टीन अब पी एम ये है तो ये आपको दिया है फिफ्टीन उसके बाद अगर ये देंगे और फिर ये देंगे और ये देंगे और हमसे पूछेंगे कि क्या पैरेलल है या नहीं तो कोई बात नहीं। लेकिन पी एम के बाद देखिए पी क्यू दिया है आपको पी क्यू पूरा दे दिया है, कितना ट्वेंटी फाइव तो हम जब फाइंड आउट करेंगे तो हमको P M upon M Q find out करना पड़ेगा, जबकि यहाँ पे एम क्यू को छोड़ के उन्होंने डायरेक्ट पी क्यू का वैल्यू दिया है। तो ये आपको समझना है यहाँ पे। उसी तरह इस तरफ अगर आते हैं तो लोग ने पी आर जो है वो आपको ट्वेंटी दिया है और एन आर जो है वो आपको एट दिया है, जबकि उन्होंने पी एन नहीं दिया है। और इतना देने के बाद उन्होंने उन्होंने क्या पूछा है कि state whether whether line N M जो लाइन है, ये लाइन, क्या ये लाइन आर क्यू को पैरेलल है? तो इसका मतलब आप समझिए कि आपको ये छोटे छोटे जो सेगमेंट बच रहे हैं ये आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम ऐसा लिख सकते हैं, जैसे ये एक स्ट्रेट लाइन में देखिए, ये एक स्ट्रेट लाइन में पॉइंट पी है, पॉइंट एम है और पॉइंट क्यू है जो कोलिनियर है। तो हम ऐसा लिखेंगे कि P M plus M Q, देखिए हम लिखेंगे P M plus P M plus M Q, M Q is equal to P Q. इतना और इतना, देखिए इतना और इतना प्लस करेंगे तो पूरा हो जाएगा, जिसका नाम पी क्यू है। और यहाँ पे आप लिख सकते हो reason P dash M dash Q, इसका मीनिंग होता है कि ये तीन के तीनों पॉइंट कोलिनियर है। तो अब अगर पी एम आप देखते हो तो फिफ्टीन है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फिफ्टीन, फिर प्लस एम क्यू अगर आप देख रहे हो तो एम क्यू तो नहीं था, तो एम क्यू को एम क्यू लिखते हैं, which is equal to P Q. P Q आपके पास ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी फाइव। तो इस तरह से देखिए आपको एम क्यू का वैल्यू मिल जाएगा। तो हम बोल सकते हैं देयरफॉर एम क्यू जो है वो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन, और जिसका वैल्यू आ जाएगा टेन, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं देयरफॉर एम क्यू आपको मिलता है टेन। तो इतना आपको करना पड़ेगा पहले। ये तो हमने किसके लिए किया है, आ, इसके लिए। अभी हमारा यहाँ पे भी बाकी है। तो उसी तरह हम बोल सकते हैं कि P N plus N R, ऐसा ऑल्सो भी लिख सकते हो या नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। P N plus P N plus N R, N R which is equal to P R, और इसका रीज़न भी सेम ऊपर वाले के जैसा रहेगा, P dash N dash R सबको लीनियर है तो P dash N dash R. फिर देखिए अभी पी एन का वैल्यू हमारे पास पी एन का वैल्यू नहीं है तो पी एन को पी एन लिखेंगे, प्लस एन आर अगर देखते हो तो एन आर आपके पास एट है तो एट लिखोगे, which is equal to P R अगर देखो तो वो ट्वेंटी है तो यहाँ पे ट्वेंटी लिखेंगे, प्लस एट यहाँ पे आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो देयरफॉर पी एन जो है वो हो जाएगा twenty minus eight, therefore P N जो है वो आपको मिल जाएगा ट्वेल्व। तो अब जाके आपको देखो छोटे छोटे जो सेगमेंट्स थे वो मिल गए। आपके पास पी एम भी है, अब एम क्यू भी है, अब पी एन भी है और एन आर भी है। अब अगर आपको बोला है कि क्या एन एम इसके पैरेलल है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले P N upon N R और फिर P M upon M Q निकालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि now P N upon P N upon N R, P N upon N R is equal to, तो पी एन हमारे पास ट्वेल्व है तो ट्वेल्व लिखेंगे, अपॉन एन आर एट है तो यहाँ पे एट लिखेंगे, फिर इसको कैंसिल करेंगे तो फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आ रहा है तो थ्री अपॉन टू आ रहा है। तो P N upon N R जो है वो आपको मिल रहा है थ्री अपॉन टू, जिसको आप कंडीशन नंबर वन करोगे। और फिर लिखोगे and P M upon M Q निकालेंगे अगर, P M upon M Q, तो वो आपको क्या मिल रहा है, पी एम हमारे पास है फिफ्टीन और एम क्यू हमको मिला टेन, जो फाइव के टेबल में जा रहा है तो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा fifteen, which is equal to three upon two. तो पी एम अपॉन एम क्यू जो है वो आपको थ्री अपॉन टू मिल रहा है। तो वन में क्या मिला कि P N upon N R three upon two है और टू में हमको मिला कि P M upon M Q three upon two है। तो फ्रॉम वन एंड टू हम क्या बोल सकते हैं कि therefore from one and two, इन दोनों से हम बोल सकते हैं कि P N upon N R का value, P N upon N R का जो वैल्यू है वो इक्वल मिल गया है P M upon M Q के, P M upon M Q के। तो जब ये इक्वल हो रहा है तो इसका मतलब है कि ये लाइन पैरेलल रहेगा, लेकिन ये कन्वर्स ऑफ बी पी टी बोलोगे तो आप यहाँ पे लिखोगे कि therefore by converse of B P T आप बोल सकते हो कि N M is line N M is parallel to P Q, या ऐसा बोल सकते हो कि N M is parallel to R Q, और इस तरह ये प्रूव हो जाएगा। तो इस तरह करना था। चलिए इसके बाद वाला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ वाला क्वेश्चन है। इसमें देखिए क्या बोला है कि measure of some angles in the figure are given. तो फिगर के अंदर कुछ एंगल का मेजर दिया है, आपको बोला है कि आप प्रूव करके बताओ कि A P upon P B is equal to A Q upon Q C. अब यहाँ पे ये जो एक कंसेप्ट था कि अगर दो लाइन पैरेलल है और एक ट्रांसवर्सल है तो ये दोनों एंगल इक्वल होते हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल, और अगर ये दोनों एंगल इक्वल है तो ये दोनों लाइन पैरेलल होंगे। जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि अगर ये एंगल जो ऐसा दिख रहा है और ये एंगल जो ऐसा दिख रहा है, अगर दोनों सिक्सटी सिक्सटी है, मतलब दोनों इक्वल है, तो इसका मतलब ये दोनों लाइन पैरेलल है। तो ये आपको यहाँ पे बोलना है कि, अ, एंगल, एंगल मैं बताऊंगा कि किस तरह हम ये प्रूव करेंगे। पहले जो मैं बता रहा हूँ ये आप देख लीजिए कि angle A P Q, angle A P Q is equal to angle, A B C, A B C which is equal to sixty degree given. तो अगर ये दोनों एंगल इक्वल है तो आप डायरेक्टली बोल सकते हो कि therefore P Q is parallel to B C. तो आप बोल सकते हो कि therefore segment P Q is parallel to side B C, या सेगमेंट बी सी भी लिख सकते हो आप, बी सी। और इसका रीज़न लिख लीजिए करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट, ये आपको पूरा लिखना है, मैं ऐसा लिख रहा हूँ करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट। तो अब मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि अब इसका मतलब ये है कि ये पैरेलल है इसको। तो अब अगर बीपीटी का जो थ्योरम हमने देखा था उसमें क्या देखा था कि अगर एक ट्रायंगल के अंदर किसी एक साइड के आ, को एक लाइन पैरेलल होता है तो फिर आपको मिल जाता है A P upon P B which is equal to A Q upon Q C. तो हम ऐसा बोलेंगे कि in triangle in triangle A B C, A B C, आप इसको ऐसा कर सकते हैं वन कर दीजिए तो आपको अच्छा रहेगा। ए बी सी हम पहले बोलेंगे कि P Q is parallel to B C. इस ट्राइंगल हम देखा, हम लोगों ने लिया क्या, एक ट्राइंगल ए बी सी लिया और डायरेक्टली क्या बोल दिया कि इस ट्राइंगल के अंदर पी क्यू बी सी को पैरेलल है, पी क्यू बी सी को पैरेलल है, जबकि यहाँ पे नहीं दिया था, लेकिन हमने यहाँ पे प्रूव किया वन में, तो हम बोल सकते हैं कि फ्रॉम वन। तो अगर इस ट्राइंगल में अगर ये इसके पैरेलल है तो बीपीटी का थ्योरम, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी का थ्योरम क्या बोलेगा फिर A P upon P B is equal to A Q upon Q C. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ पे लिख लेते हैं देयरफॉर बाई बी पी टी या बाई बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम आपको डायरेक्ट लिखना पड़ेगा कि A P upon P B, A P upon P B is equal to A Q upon Q C, A P upon P B is equal to A Q upon Q C. तो हेंस प्रूव्ड होता है, वही चीज़ हमको यहाँ पे करना था। चलिए इसके बाद हम देखने वाले हैं नया कंसेप्ट और वो है property of three parallel lines and their transversals. तो इसका क्या मतलब है कि अगर तीन लाइन पैरेलल है और दो ट्रांसवर्सल है तो इसके अंदर, और ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ये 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 और ये तीन, अगर उसके नाम है सपोज कुछ भी नाम हो सकता है, यहाँ पे P Q R S T U है, तो यहाँ पे जो आपको रिजल्ट मिलता है वो ये कि P Q upon Q R is equal to S T upon T U, ये आपको मिलेगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं P Q upon Q R which is equal to S T upon T U. एकदम सिंपल है, हर जगह पे ऐसे ही हमको देखने को मिल रहा है, तो ये आपको याद रखना है। अब ये चीज़ आपको ढूंढना है कि जहाँ पे भी आपको तीन पैरेलल लाइन दिख रहा है तो वहाँ पे आप समझिए कि आपको ये चीज़ मिल जाने वाला है। और यही चीज़ अगर आप गौर से देखते हो तो यही कंसेप्ट जो है ना P Q upon Q R S T upon T U, ये एक आपको ऐसे फिगर में दिख सकता है। देखिए ये फिगर में, ये दोनों में देखिए क्या कोई फ़र्क नहीं है, ये ऊपर का जो पार्ट है इसका कोई मतलब नहीं होता है हमको। इसमें अगर हम देखते हैं तो ये लाइन इस लाइन को अगर पैरेलल है और वो इसको अगर पैरेलल है तो आपको मिल जाएगा ये अपॉन ये विच इज इक्वल ये अपॉन ये। और अगर ये फिगर अगर देखते हो तो ये एक ट्रेपेजियम है, देखिए ट्रेपेजियम में ये और ये पैरेलल होता है, उसके बाद अगर उन्होंने ये भी पैरेलल दे दिया है तो वो थ्री पैरेलल लाइन्स को हम बोल सकते हैं। मतलब अगर आपको एक ट्रेपेजियम दिया है तो उसमें ऑलरेडी ये दोनों पैरेलल होते ही हैं पहले से, मतलब दो लाइन पैरेलल रहते ही है। अब थर्ड वाला मिडल वाला भी अगर उन्होंने बता दिया क्वेश्चन में कि ये इसको पैरेलल है तो ये तीन पैरेलल वाला कंसेप्ट आ जाएगा और आप ये लिख सकते हो। तो property of three parallel lines में बस इतनी समझना है स्टूडेंट्स। तो चलिए इसको लेकर जो सम्स है वो देखते हैं।
जैसे अगर फर्स्ट सम्स देखते हो यहाँ पे, आ, मतलब इस कंसेप्ट को लेके फिफ्थ सम समझिए, तो इसमें एक ट्रेपेजियम दिया है जिसका नाम है ए बी सी डी। तो A B C D trapezium दिया है। अगर वो ट्रेपेजियम दिया है तो इसका मतलब अगर फिगर भी दिया है, फिगर तो दिया है, तो ए बी और डी सी तो ऑलरेडी वैसे भी पैरेलल होती है, लेकिन यहाँ पे लोग ने बताया कि A B is parallel to P Q. उन्होंने बोला कि ए बी जो है वो पी क्यू को पैरेलल है और पी क्यू जो है वो डी सी को पैरेलल है। तो इसका मतलब तीन के तीनों लाइन पैरेलल हो गए। तो जब तीन के तीनों लाइन पैरेलल हो जाएंगे तो उसके बाद जो भी दिया, जैसे यहाँ पे वैल्यू भी दिया है कि अगर ए पी फिफ्टीन है, ए पी जो है वो अगर फिफ्टीन है, उसके बाद पी डी ट्वेल्व है, ये जो पी डी है ये ट्वेल्व है, और फिर क्यू सी, क्यू सी ये अगर फोर्टीन है, और बी क्यू आपको फाइंड आउट करना है, तो बी क्यू आपको फाइंड आउट करना है, तो आपको मालूम है इसमें क्या मिलने वाला है आपको। तो यहाँ पे हम बताते हैं, ये लिखते हैं कैसा कि in trapezium A B C D, A B C D, side A B is parallel to side P Q and which is parallel to side D C. तो इतना दिया है, तो इतना अगर तीन पैरेलल दिया है तो इसका हम प्रॉपर्टी लिख सकते हैं। तो हम डायरेक्ट बोल देंगे कि, एक मिनट, कि by the property of three parallel lines and their transversals, तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा A P upon P D. तो हम लिखेंगे A P upon P D which is equal to B Q upon Q C. तो ये हमको मिलता है जब ये लाइन तीन पैरेलल होता है। अब आपको वैल्यू लिखना है। अब ए पी के प्लेस पे आप क्या लिखोगे, fifteen, therefore fifteen upon P D, P D के प्लेस पे ट्वेल्व लिखोगे, which is equal to B Q. B Q हमको नहीं दिया और बी क्यू हमसे पूछा भी है, तो बी क्यू बी क्यू रहेगा upon Q C, Q C के प्लेस पे आप लिख दोगे सॉरी फोर्टीन। अब क्रॉस करेंगे तो बी क्यू को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है, तो B Q multiply by twelve which is equal to fifteen multiply by fourteen. फिर ये ट्वेल्व वहाँ पे जाएगा, तो therefore B Q which is equal to fifteen into fourteen divide by twelve. तो थ्री के टेबल में जाएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। फिर ये टू के टेबल में जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा fourteen, five seven sorry five seven ज़ा थर्टी फाइव होगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं therefore B Q which is equal to seven five thirty five upon two. तो थर्टी फाइव का हाफ आपको मालूम है सेवनटीन पॉइंट फाइव, तो आप यहाँ पे लिखोगे therefore B Q which is equal to seventeen point five. तो आपको ये मिल जाता है बी क्यू का वैल्यू, और वही हमसे पूछा है। आपको पता है कैंसिल कर लेंगे, नहीं तो देखिए टू वन ज़ा टू, एक यहाँ पे बचता है फिफ्टीन है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, एक बचेगा पॉइंट लेंगे जीरो, टू फाइव ज़ा टेन, तो सेवनटीन पॉइंट फाइव आएगा। तो चलिए फिफ्थ क्वेश्चन था, अब सेम क्वेश्चन हम और देखने वाले हैं और वो है सेवन क्वेश्चन। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा कि फिगर में ए बी पैरेलल है सी डी को और वो पैरेलल है एफ ई को। तो ए बी जो पैरेलल है वो सी डी को पैरेलल है और वो है एफ ई को, तो तीन लाइन पैरेलल हो रहा है और वही हमको चाहिए। तो ये चीज़ हम भी लिखेंगे कि A B A B is parallel to C D and which is parallel to E F या एफ ई बोलिए, कुछ भी लिखिए। तो अगर तीन लाइन पैरेलल है तो प्रॉपर्टी आपके पास है ही है, तो आप लिख सकते हो डायरेक्टली कि therefore by the property of three parallel lines and their transversals आपको क्या मिलेगा। यहाँ पे आप ऐसा भी जा सकते हो, नीचे से ऊपर की तरफ या ऊपर से नीचे की तरफ आओगे। तो हम लिख सकते हैं कि F D, F D upon, D B, D B which is equal to E C, E C upon C A. तो यहाँ पे लिख देते हैं सी ए और फिर वैल्यू लिखिए एफ डी के प्लेस पे आप लिख दोगे फोर, तो therefore four upon D B, D B eight है तो यहाँ पे एट आ जाएगा which is equal to E C, E C X है तो एक्स आ जाएगा upon C A, C A twelve है तो ट्वेल्व आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए एक्स का वैल्यू पूछा है तो यहाँ पे मिल जाएगा, और ए ई का वैल्यू पूछा तो चलिए पहले एक्स का वैल्यू फाइंड करते हैं। तो क्रॉस करेंगे एक्स को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो therefore x multiply by eight which is equal to four multiply by twelve, और therefore x which is equal to four multiply by twelve, और ये एट यहाँ पे आएगा तो डिवाइड बाई एट हो जाएगा। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट होता है, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो देयरफॉर एक्स का आपको वैल्यू मिल गया सिक्स, तो एक्स का वैल्यू मिल जाता है सिक्स। अब इसके बाद हमसे पूछा है ए ई, तो ए ई देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक है, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि A C plus C E, A C plus C E is equal to A E, और उसका रीज़न वही लिखेंगे, A dash C dash E तीनों कोलिनियर है। अब ए सी आपके पास ट्वेल्व है तो ट्वेल्व लिखिए, प्लस सी ई एक्स है तो एक्स लिखिए, प्लस ए ई आपको नहीं, सॉरी प्लस नहीं आएगा, और इक्वल टू ए ई आएगा, एक ए ई आपको पता नहीं, लेकिन एक्स का वैल्यू आपको मिल चुका है, तो आप लिखोगे twelve plus six which is equal to A E, और फिर लिखिए देयरफॉर ए ई जो है वो मिल जाएगा ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा एटीन, तो ए ई का वैल्यू आपको मिल जाता है एटीन। तो चलिए बस इस वीडियो में यहीं तक देखना था, और इतने दो पार्ट में हमने बहुत सारे क्वेश्चन कवर कर लिए, सिर्फ हमारा दो क्वेश्चन बच रहा है जो हम नेक्स्ट पार्ट में पार्ट थर्ड में करने वाले हैं, और हमारा 1.2 जो है वो अच्छी तरह ख़त्म, 1.2 जो है पूरी तरह ख़त्म हो जाएगा। प्लीज़ आप प्रैक्टिस करिए, और अगर आपको समझ में आ रहा है तो लाइक करना ज़रूर मत भूलिए, मेरा मतलब है लाइक करना मत भूलिए, और सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो वो कर लीजिए, और प्लीज़ शेयर करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.